गुद मॉर्णिंग आज नेया टॉपिक चुकी फ्रेक्शन कल हो चुका था फ्रेक्शन के बाद डेस्मल टॉपिक आता है डेस्मल जैसे ही वर्ड आता है ना तो एक मन में बात आता होगा प्लेस भैलू नॉट फ्रेस भैलू अगर प्लेस भैलू समझ जाओगे तो डेस्मल पहले उम्हारे पास होना चाहिए तो डेस्मल में एक ही बात आती है वो होती है प्लेस का भैलू यहाँ पर गौर से देखो यह पॉइंट है यही डेस्मल है इसके लेट और लेट इधर देखो और राइट के लिए अगर यहाँ पर कोई स्पेस है ना यानि टेन का वन मल्टी टेन के पावर जीरू है यह इसको हम वान पढ़ते हैं यह स्पेस को टेन के पावर वन जिसे टेन पढ़ते हैं यह स्पेस टेन के पावर टू हांडेट यह स्पेस टेन के पावर खेरी आज देंट यह अगर यह देशमल सिस्टम में है तब अब यहाँ पर हम बात करते हैं यह स्पेस टेन के पावर माइनस वत या यहां पर यहां ऐसे ही यहां पर टेन के पावर माइनस तू है यानि वन बाई हंडिट यहां पर टेन के पावर माइनस थिरी है हम समझते हैं कि तुम लोग यह बात को समझ गए हो अब इस पर मैं कोशन पूछने का परियास करूँगा सभी का प्लेश भेलू अगर तुम लिखतेगा तो हमें खुशी मिलेगा अधर बाई मैं नाराज तो रहता ही पुशी की कोई बात तो है नहीं अब यहां पर देखो कि तुम लोग पुश कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो तो हम कुछ कोशने देंगे इस टाइब से तुम लोग अपने कूपी में टेवल बना लेना और उस टेवल को फील करना है तो हम समझेंगे कि हमारा काम सफल हो गया अभी तुम लोग सिक्स क्लास के बच्चे हो इसलिए ज़्यादा हाट कोशन नहीं देंगे ऐसे कि mental ability में होगा थोड़ा सा इसमें hard करने का प्रयास करेंगे यहाँ पर तुम लोग नंबर लिख दो इसमें हम नंबर देंगे और यहाँ पर पहले point वाले का तो थोड़ा सा blue color से कर देते हैं ज्यादा अच्छा होगा यहाँ पर हम blue color से कर देंगे या point वाली a space है अब इधर कुछ हम डीजित ले लेंगे और इधर भी कुछ हम लेते हैं आज हम जदेखते हैं यहाँ पर पहला वन पलेश होगा वन पलेश मैं न यहाँ पर पर हैं और इन पर यहाँ पर ऐनड़ीडड प्लेश ओ हम बात करें थो सुरु अ जायगा यहां पर वन बाई हन्डेट हो जाएगा और यह तुम्हारे पास वन बाव यहां हो जाएगा यहां पर वन नवाई यहां पर टेन थौज़ेंट हो जाएगा दीख रहा होगा अब प्लीज को भरते हुए दिखा देना है कि आये हम लोग देखते हैं पहला कोशन है तुभारे पास कोशन नंबर one 0.5 यानि यहां नहीं होगा नहीं डालेंगे यहां भी नहीं डालेंगे यहां डालेंगे यहां 0 है यहां 0 डाल देंगे और point का toh kind और चुकि 5 कह रहा है 1 by 10 के हिषुये पर 1 by 10 के हिषe पर यहां पर 5 मिफ जाएगा यहीं काम करना है स्टूडेंट चुकि आप जितना बेक्तर करेंगे उतना ही बेक्तर आपको रिजल्ट होने वाला है यानि देखिए सिंपल सी लॉजिक है ना थे भी पाइंट सिक्स की अगर हम बात करें फाजन टेंट है वह यहां पर एक है पॉइंट का पॉइंट हो जाएगा और यहां पर सिक्स है किसी ढंग से कोश्चन को तीसरे नंबर कोश्चन है यहां नहीं यहां नहीं यहां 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 पर फाइव जो जो स्पेस नहीं है उसको खाली खाली शोर देंगे अगला प्रस्ट है आपके पास चार नंबर तो आप लोग जवाब देते रहेंगे कमिंट करते रहेंगे और स्टुडिट की ध्यान दीजिए आप जब भी मुमाईल लेके बैठें टीपी में देखें तो परिवार के बरे सज्जस का होना उसमें अनिवारी है क्योंकि आप सही से देख रहे हैं कि नहीं यह बात को भी जानना जरूरी है इसलिए अपने फैमली मिंबर जो आप से बरे हैं उनके साथ बैठके देखें तो यह भी बात तुम लोग को करने आ गया आप तुम्हारे पास इसमें कर है नहीं है अगर दिकत है स्टूडेंट बोल सकते हो जवाब होगा जलग करने आ चुका है को अब हम लोग यहां पर एक्सपेंड करने के बारे में सिखेंगे तो यहां पर किसी भी चीज को expand कैसे करते हैं इसके बारे में सीखेंगे अगर वह expand करने आ गया तो धीरी धीरी तुभारा student आ जाएगा इसको 10 प्लस 8 लिख सकते हैं इसी धंग से 141 को आप 100 प्लस 40 प्लस एक लिख सकते हैं और थोड़ा सा आंगे बढ़ते हैं ना देखते हैं क्या हो सकता है जैसे 14.5 है इसको हम लोग 10 प्लस 4 और 1.5 है यहां पर हम लोग इसको लिख सकते हैं क्या यहां बात को जानना जरूरी है यानिक इसको हम यह चुकी यूनिट प्लेस नहीं है तो यहां 0 लिखाएगा तब य दस चार और पांच बटे 10 हम समझते हैं कि इस टाइब की कोशन में किसी स्टूडेंट को कोई तरह का दिकत नहीं होगा 53.27 इसको आप लिख सकता है पचास और यहां पर फिर तीन हो गया अब अगला हम लोग 2 बटे 10 होगा और यह अगला यहां पर 7 बटे 100 होगा हम समझते हैं कि सारे स्टूडेंट इस बात को अच्छे ढंग से समझ चुके हैं आइए हम लोग इसको ऐसे भी निख सकते हैं पचास पुलस तीन दू बटे 10 को हल करेंगे 0.2 इसको हल करेंगे 0.07 यह ज़्यादा उपर है यह बात कोई समझने में किसी स्टूडेंट को कोई नहीं होना चाहिए क्योंकि स्टूडेंट आप हमारे लिए बहमुल्य हैं आपको सीखाना मेरा यह ड्यूटी है और आपका सीखना भी आपको ड्यूटी है यह बात को ध्यान में रखना है दोनों अपने ड्यूटी को सही से करें बिल्कुल आप लोगने सही चे कर लिया है अब और कोशन करते हैं जीतने कोशन को हम लोग प्रैक्टिस करेंगे हम लोग उतना ही अच्छे होंगे चुकि प्रैक्टिस करने वाली कि कभी आर नहीं होती यानि दो सौफ मैं अच्छों को जाएगा आदर डालो जो नहीं रहे उसको जीरो लिखो तब तुम्हारे लिए ज्यादा बिल्तर होगा आगे कुछ कोशन और देखते हैं तो पहला कोशन है आपको अब डिश्मल फॉर्म में करना है यहां पर है कोशन सो के बाद पचास साथ तीन बटे दस साथ बटे सो तो देखिए सो का सो लिख देंगे पचास यहां हो गया साथ यहां हो गया इसको जोर देंगे 157 और प्वाइंट यहां थीरी यहां से बटेंगे यहां से बटेंगे अग्ला कोशन है तुम्हारे पास लुएस्टर्म बटाना है किसी भी सीज़ का लुएस्टर्म राजदर प्रेक्शन और लुएस्टर्म यहां पर तुमको 0.08 लिखना है जीरो पाइंट सौरी जीरो एट है बिलकुल सही जवाब पाइंट हो जाएंगे इन्ट बाइंट भी सही जवाब है कटने वाला है काट देंगे दो बटें पचेश अब इसकी बेलकुल सही जवाब है इसी ढंग से 4.56 है यहां पर 56 बटे 100 यानि इसको हम लोग शॉल्व कर देंगे कुमारे पास क्या होगा यहां पर चौदे चुको 56 यहां पर 25 यानि 4 कुनांद 14 बटे 30 यानि पचीज जवाब को 100 यानि 4 कुनांद 14 बटे 30 ये इसका सही जवाब हो गया इस ढंग से कोई भी कोशन अच्छे ढंग से आप कर सकते हैं 2.575 है यानि यहां पर दू फ़लर 575 बाई एक हजार पचीज से कटने वाला है तागर ये पचीज नुनी पचास और यह 75 यहां पर पचीज चौको 100 यानि 2 कुनांद 14 30 बटे 40 हम समझते हैं कि सारी स्टूडेल को करने आ गया है अब हम प्वाइट में कैसे करते हैं यह बात को शीखना जरूरी है यहां पर तुमको terminating समझना होगा terminating और दूसरा है non-terminating terminating में क्या होगा यह बात को तुमके जानना होगा terminating में कि अगर किसी का denominator two के power या five के power पर लिखा रहा है denominator किसी के two के power और five के power पर लिखा रहा है तो वह terminating हो जाएगा और दो five के अलावा लिखा रहे है non-terminating हो जाएगा यानि यहां पर देखेंगे तीन के पांच है यह लिखा जाएग टर्मिनेटिंग हो गया तो इसको हम पांच एक है उपर में भी दूसरे गुना कर दें नीचे भी दूसरे गुना कर दें तो तीन दो नीचे एक दस हो जाएगा यह जीरो पांट सिक्स हो जाएगा इसी ढ़ंग से तेरह वटे पचीश है यानि पचीश है तो पांच का स्कॉार है दो के स्कॉार और यहां पर दो कभी एक निचे स्कॉार ऊपर में हमारा तेरह दूसरे चार हो गया और इस पचीश दूसरे गुना करेंगे तो इस तो हो जाएगा तेरह चो को बावन जीरो पांट थाइप चो अंसर होते चला जाएगा तो कैसे करना है स्टूडेंट यह बात इंको समझ में आ गया चुकि उसको वहां पर पूरा करना है अब हम लोग को सब लोग बना लेंगे गुप सब के पास होगा ही अगर गुप नभी है तो कोई दिकर नहीं है तो थीरी हूल थीरी भाइप फूर को डेस्वन सिस्टम में लिखना है तो थीरी का थीरी पॉइंट बठा देंगे यहां जीरो बैठ जागा चर सती अठाइस यानि तीस में यहां पर सिक्स्टी थीरी का रहा है यहां पर फॉजेंट कहा रहा है कि पॉइंट के बात एक भी स्टीरी यह वाला हो जाएगा तुम्हारे पास आजाएगा अगला है लिस्ट लिस्ट फॉम दा इत के इस टेन पॉइंट थीरी फाइब है पॉइंट हटाएंगे एंडेट हो जाएगा यहां पर दस सो पाइंटिस पटे हंडेट अब इसको कटने वाला है काट देंगे पांच से कट रहा है यह भी पांच से कट रहा है पांच ग्रुना दस और जीरो पांच सब्सक्राइब है अगला यहां पर देश्मल फ्लेक्शन में कौन है तो दीन वाटे पांच यह वहां डेश्मल फ्लेक्शन में है दो सो तेरा वाटे एक हजार पॉइंट फिरी है वागी लोग वहां पर अभी तो नहीं है अगला का रहा है कि राइप की इच अब दो फोलोईंग डेश्मल इन प्लेस भैलू सब कि प्लेस में लू उताना है त प्लेस आगला इसे समझो है यह बैंस है यह टैन रही हां यह लगा यह बात अब इसकी लो एस्टर में करना है उसको बर्ड में लिख दोगे लो एस्टर में करना है भूल फिल करना है वो भी बात हो गया अब डिस्मल में हम compare कैसे करते हैं सिंपल सी लॉजिक है compare करने का आईए देखते हैं इलेवन फाइब नाइन पाइंट नाइन पाइंट नाइन पाइंट पहले तो यहीं बढ़ा है इसमें compare करने की दिवर्ट है नहीं यहां पर भूल नंबर में पहले compare कर दिए 11 बढ़ा है नौ से यहीं बढ़ा हो गया अगर दोनों बड़ाबर होता ना जेट प्ली यहां पर फाइप है और दूसरा यहां पर जीरोपांट, जीरोची बढ़ा आब यहां पर क्या होगा ना कि यह दोनों compare हो गया बड़ाबर का यहां पर पांच बढ़ा है ईचित होटा है यह व्ला बढ़ा हो गया तो इसको कैसे कर यह बात समझने में किसी खुई दिक्र नहीं है अगला है एसेंडिंग ओडर में लिखना एसेंडिंग ओडर में लिखने के लिए कि पॉइंट वान फोर टू पॉइंट एट सेवें तू पाइंट फाइब सिक्स कि वान पाइंट जीरो नाइट वान पाइंट जीरो नाइट वान पाइंट जीरो वान टू लेको इसमें सबसे छोटा यह है इसके बाद यह है नू इसके बाद यह है यह है इन नमर पर यह है वान पर यह है मार यह है यह रहिए कि करने का तरीका आप लोग अच्छे थांग से जान चुके हैं है तो अराम से कर देने अब डेशमों को कॉमन फ्रेक्षां में करना है कॉंइंट फटा करके पॉमन फ्रेक्षां में कर देंगे यहां पर common fraction में जैसे अगली पेज में हम लोग करते हैं यहां पर 11.81 है यहां पर point हटाएंगे यहां 100 हो जाएगा इकारह सो एकासी वाय सो यह common fraction हो गया यानि इसको हम भागा देंगे तो 100 भागा 11.81 कितना बार मिलेगा एक बार मिलेगा 100 हो गया यहां 8 और एक और यहां पर भी 100 एक बार मिलेगा यहां पर 100 यहां 81 यहां 11.81 बटेंगे यह common fraction में हो चुका है अगला प्रास्ट इसी भाग से 3.007 यहां पर पॉइंट अटा दिये यहां पर 1000 यानि 3007 बटे एक हजार इक हजार को आउ 3007 से भाग देंगे यह तीन बार में यहां पर साथ यहां पर साथ यहां पर साथ बटे एक हजार यह भी बात तुमारे पास के लिए ओचुका है हम समस्टे है कि सभी स्टुडेंट अच्छे रहत से समझ रहे हूंगे इसमें कोई दूत की बार नहीं है अगर यह समझ गए है तो कोई दीकर नहीं पर द्विजन मेसेट से भी हम लोग करेंगे यहां जीरो हो जाएगा और पांचों का 20 यह कुम्हारे पार हो गया इनि प्वाइंट फो अगला कोशल किसी ढंग से तुमको थीरी वाई फोर है यहां पर फोर यहां थीरी यहां पॉइंट बिठाएंगे चार सते 28 यहां पर दूर हो जाएगा और चार पचे 20 कट जाएगा यानि कहने का सेंज कि यहां पर किसी भी स्टूडेंट को कोई दिकर नहीं होगा अब एडिशन की अगर हम बात करें सब्डेक्स सब्ट्रेक्शन की बात करें तो लाइक नहीं होता है यानि वरन वर्न में जुरेगा तेन तेन में जुरेगा संड़ेट हंड़ेट में जुरेगा और खोजन में जुरेगा कि यहां बात को समदना बहुत है जरूरी है आईए एडिशन को भी हम लोग दिखते हैं एडिशन और डेसिमल एडिशन और डेसिमल के हम बात करते हैं 0.3, 0.5, 0.8 प्यार्थिटें, क्वाटवशन. पूलमोषन प्याएंग 0.354 तो देखो एडिशन सब्टेक्शन करते समय यह ध्यान में देखा जाता है मौस्ट इगनिफिकेंट फिगर देखो यहां पर तीन है इसको भी तीन कर देना परे 0.500 और 0.354 यहां आइड कर दो फोर यहां 558 0.5 हम समझते ही कैसा लगा यह बार बता बहुत अच्छा अच्छा सब्टेक्शन करना रहेगा बगल से हम टेन ही लेंगे यह बात को ध्यान में रखना है पार इदर आए आए यह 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 पर पटना को अच्छा सब्सक्राइब मेरा है तो किसे से जाना की रास्ता है देखिए आप सांती से रहे हैं जेट से निकलेंगे ऐसे पतर लेना है एक रोड मिलेगी रोड से ऐसे जाना है ठीक है थोड़ा ही दूर जाएंगे तो फिर रोड को ऐसे करना है पतना कर्मेंट झाल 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 तो समझने में किसी स्टुडेंट को कोई ज़्वाद कोई दिक्कार नहीं है अराम से अब हम लोग को मल्टिप्लिजेशन सिखना है एक्सासाइज 8.3 सारे लोग बना देंगे आईगे हम लोग एक्सासाइज 8.3 हम लोग बना के देखते हैं 8.3 को जैनि 2.7 तो 1.05 है जैनि इसको हम 2.70 लिख सकते हैं इसको एड कर देंगे तो 5 7 और यहां 3.75 हो जाएगा इसी ढ़ंग से हम लोग अगला कोशन ही तुम्हारे पास 11.04 और उम्हारा है 15.003 यहां पर 15.003 और 11.040 यारी थिरी का थिरी और दा फोर जिरो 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 पांच एक छे और यहांपर हम समझते हैं कि सभी स्टूडिल को करने एडिशन आ चुगा है अग हम लोग डीफ्रेंस का भी बात करेंगे क्योंकि आज हो लोग बात करने के लिए तो आज बैठें यानि 5.80 इसमें से घटाना है 2.03 यहां पर पॉइंट अटा दो दिमांग लगाओ दस में से तिन तो नहीं जाएगा इससे पैचा लेगा तरस साथ यह वाला साथ ही बज़ गए और यह पांच हो गए फिरी पाइट सेवन सेमें इसना नम्मर कोश्चन इसी डंग से चौता नम्मर कोश्चन की अगर हम बात करें यहां पर बारफ पॉइंट जीरो वन है यहां जीरो बिठाने परेंगे और यहां इट पॉइंट पाइब नाइन वन है यह हम लोग को घठाना परेगा यहां तस यह में से नौ गया एक यहां दस एक दे दिया था नौ यहां चार और बारह इगार हो गया यहां ठीट चत्रक्षर के दूसरा मिलिंग भी होता है जो हम तुमको सिखाएं हेक और अप्यूमेंट से तो कभी गलती होने की चांस नहीं रहेगा एडिशन सब्ट्रेक्षन आप लोग अच्छे धंग से कर लिए हैं तो अब हम लोग अगले अप्शोर में मल्टिप्लिकेशन और डिवीजन देखेंगे आज हम लोग इसमें एडिशन सब्ट्रेक्षन को देखे हैं अगले अप्शोर में मल्टिप्लिकेशन डिवीजन को देखेंगे यानि यह कैसे किया जाता है यह बात तुमको किलियर हो गया जैसे अभी हम लोग एक नौको नॉम्बर पुर्शन को और देखते हैं कि नौनुमर कह रहा है कि किसी के पास 11 रुपया है पहले उससे चार रुपया पचास पेश्थे चले गए है यहां पर पांच दस यह हो गया और फिर चले गए हैं यहां से 5 फाइंट थे नहीं तो जहां तक तुम लोग को करनी आ चुका है हम लोग फिर आगले वीडियो में तुम लोग हो गया है झाल युम लोग हम लोग गया है झाल section